वैसे दोस्तों 2019 में अगर मुझे किसी भी स्मार्टफोन कंपणी ने इंप्रेस किया है तो वो किया है इन्फिनिक्स ने क्या कमाल के फॉन निकाले हैं प्राइस भी उन्होंने काफी जदा सस्ती रखी है इन्फिनिक्स होट एट आया था उसमें आपको बैक में तरपल केमरे देखने को मिलते हैं चार जीवी चौसर जीवी के साथ आता उसकी प्राइस 6,99 पर रखी देई आप एक और नार्ट फोन निकाला है जिसका नाम है इन्फिनिक्स S5 इस स्मार्टफोन में आपको बैक में प्राइस 8,999 पर रखी गई है कितनी ज्यादा कमाल की प्राइस रखी गई है इस टाइम पर 8,999 पंचोल डिस्प्ले के साथ यह स्मार्टफोन आ रहा है चार केमरे इसमें आपको बैक में देखने को मिल जाते हैं वह कोई भी कंपनी नहीं दे रही है तो आईए और भी इसमें चोहान एक बर आपका फिर से बहुत-बहुत साकत करता हूँ हमारे बास पूर्टेक चल वे हैं जबसे पहले मैं बात करूँ यहां पर इसकी डिजाइन को लेगर के तो चैसे का आप देख पा रहे हैं बैक में चार कैमरे दिये गए और फिजिकल टच वाला इसमें आपको फिंगर्प्रिंट गुण मिल जाता है प्लास्टिक की बॉड़ी के साथ आ लेकिं आपको के साहथ लेकिं इसमें डहीं आताइव लानिक आपको देखने को मिल जाती है और ऐसकी मैंने आपको पहले ही बता दिया और एक चीज में आपको और बता दो बैक में तो फिजिकल टच वाला फिंगर पिंगर पिंट सेंसर दिया ही है साथी साथ इसमें आपको फ्रेंट में भी फेस अलोग देखने को मिल जाता है मैं बात करूँ यहां पे इसकी वीडियो क्वालिटी की बारे में तो मैं आपको बदा तो इसमें आपको वीडियो काफी जदा अच्छी आने वाले है क्योंकि पंचोल डिस्पले जो दी गई है चले दोस्तों अम आपको बदाओं इसकी वेरेंट के बारे में तो आपको एकी वेरेंट में देखने को मिलेगा 4GB, 64GB लेकिन कमाल की बात यह है कि जरूरत पर नहीं पड़ आप इसकी मेमोरी को expand भी कर पाएंगे क्योंकि इसमें आपको स्मार्टफॉन में होना चाहिए और दोस्तों मैं आपको बदा दूँए अगर आप इस चैनल में पहली बात को वीडियो देख रहे है चैनल अभी तक सब्सक्राइब लीगा है सब्सक्राइब करके बेल वाले आकन को जो उसे फ्रेस कर रहे है और हाँ और पे क्लिक करना ताकि मेरी सब वीडियो की नर्टिकेसन आपको 100% बिल जाए जैसे वीडियो को अप्लोड करते है चले दोस्तों अब बात करेंगे हम तो यहाँ पे इन्फिनिक्स S5 की बैटरी के बारे में तो यहाँ पे आपको 4000 mh की बैटरी देखने को मिल जाती है USB केबल देखने को मिलेगी Type-C port आपको नहीं देखने को मिलेगा लेकिन मैं आपको बता दो 10W का चार्जर आपको बॉक्स से साथ ही देखने को मिलेगा और जैसा कि मैं आपको बता हूँ यहाँ पे इसके प्रोस्टर के बारे में तो यहाँ पे आपको Helio का P22 प्रोस्टर देखने को मिल जाता है वैसे Infinix से एक ही गुजारस है प्राइस भी अच्छी रखते हैं इस पैसिफिकेसंद भी अच्छी लेकर के आते हैं लेकिन थोड़ा सा वो प्रोस्टर का ख्याल नहीं रखते है अगर यहाँ पे Qualcomm का प्रोस्टर होता तो मच बैटर होता लेकिन फिर भी Helio का P22 ठीक प्रोस्टर है आपके लिए और दोस्तों आप डालेंगे हम लोग यहाँ पे इसके Biggest Feature वनलब Highlight Features के उपर नज़र जो किया इसका Camera जैफरेट्स इसमें आपको बैक में चार कैमरे देखने को मिल जाता है 16 Megapixel का इसमें आपको Primary Sensor देखने को मिल जाता है 5 Megapixel का आपको इसमें Ultra Wide Sensor देखने को मिल जाता है 2 Megapixel का आपको इसमें Telephoto Lens देखने को मिल जाता है अगर 2 Megapixel का आपको इसमें Depth Sensing देखने को मिल जाता है बैक के Camera चारे काफी जादा कमाल गया है लेकिन उससे भी बहुत ज़्यादा कमाल का है इसका front camera क्योंकि इसमें आपको punch hole camera देखने को मतलए हूँ 32 megapixel के साथ आता है तो मतलब front से आप काफी ज़्यादा अच्छी selfie और काफी ज़्यादा अच्छी video record कर पाएंगे पैसे back से भी कर पाएंगे लिकिन front से कुछ ज़्यादा ही अच्छी कर पाएंगे तो मैं inflex को इस बार camera को लेकर करके ज़्यादा सा थमसब देना चाहूँगा अगर आप देना चाहते हैं तो ज़्यादा इस video को like कर दो पैसे मैं आपको अगर अपना उपनियाद देना चाहूँ तो मैं आपको ज़्यादा से कहना चाहूँ अगर आपका बजट 9000 रुपेगा है तो definitely आप infinix का S5 consider कर सकते हैं आपको ज़्यादा सूचने की ज़रूद नहीं है चले दोस्तों आज की इस video को लिए पसंदा है मुझे उबीद आपको ये video पसंदा आगी होगी